सद्गुरु मेरे दोस्त का एक्सीडेंट हो गया और उसका दिल धड़कना बंद हो गया है। उसे बिजली का झटका देने वाली मशीन से ज़िंदा किया गया है और अब वो कोमा में है। कोमा में इंसान के मन और शरीर में क्या होता है?
अगर किसी का एक्सीडेंट हो गया और वो निष्क्रिय पड़ गए तो ये मत सोचिएगा कि वो मर गए थे और उन्हें वापस ले आया गया, ये सच नहीं है। हुआ बस इतना है कि ये हो सकता है प्राण शक्ति को इतना झटका लगा हो कि ये भीतर से ज़्यादा बाहर की ओर प्रोजेक्ट हो गई है। अब ये सोच रही है कि जीना है या नहीं। ये कोई फिलॉसफी का सवाल नहीं है, ये प्रैक्टिकल सवाल है कि क्या शरीर जीने के लिए उतना फिट है या नहीं है। इसलिए अगर इसने जीना चुन लिया तो ऐसा मेडिकल स्टाफ की वजह से नहीं है। हाँ, वो इसमें मदद कर सकते हैं, वो सहायता कर सकते हैं, लेकिन ये जीवन है जो रुकने का फैसला करता है, क्योंकि शरीर अब भी उसके रहने लायक है।
To stay because maybe
शायद मेडिकल स्टाफ शरीर को थोड़ा और ज़्यादा रहने लायक बना दें, जो कि उनकी मदद के बिना ना हो पाता।
make the body little what it would have been without
ये बिल्कुल संभव है। तो उनकी मृत्यु नहीं हुई थी, वो रहूँ या ना रहूँ की हालत में थे।
So they did not die. They were in a condition of be or not to be.
वो भीतर के मुकाबले बाहर की ओर ज़्यादा प्रोजेक्टेड हो गए। अब भी आप थोड़े से ही बाहर की ओर प्रोजेक्टेड हैं, पर ज़्यादातर अंदर की ओर प्रोजेक्टेड हैं।
Even now, you're partly inward. At that
एक्सीडेंट की घड़ी में हो सकता है कि वो बाहर की ओर ज़्यादा प्रोजेक्टेड हो गए और थोड़े से अंदर की ओर प्रोजेक्टेड रहे।
partly, even after death,
उनके मर जाने के बाद भी ये सब कुछ खत्म नहीं हो जाता।
not all of it is
अगर आपको यह ना पता हो, हम इस पर कई बार बात कर चुके हैं,
if you up to eleven days, a dead body grows hair and
11 से 14 दिनों तक एक मृत शरीर के नाखून और उसके बाल और सब कुछ बढ़ते हैं,
because
क्योंकि जान धीरे धीरे जाती है, यह अचानक बाहर नहीं निकल जाती। इसलिए आप किसी को आध्यात्मिक तौर पर मुर्दा घोषित नहीं कर सकते, कम से कम मेडिकल मृत्यु के 14 दिनों बाद तक।
you cannot spiritually declare dead up to fourteen days after the death.
तो
So, after doing
ऐसे कुछ देर के लिए रहूँ या ना रहूँ के असमंजस के बाद आपने कहा रहना है, लेकिन ये शरीर केवल बिस्तर पर लेटने के लायक है, उठने और चलने या ऐसा कुछ करने के लायक नहीं रह गया है, जैसा कि एक आदमी या औरत से उम्मीद की जाती है।
you said, but the body is only enough to lie in a bed, not to
मैं मैं ऐसा किसी का अपमान करते हुए नहीं कह रहा हूँ, मैं चाहता हूँ आप इसे एक सब्जेक्ट के तौर पर देखें, एक भावनात्मक चीज के तौर पर नहीं, नहीं तो आप इसे सही तरीके से नहीं समझेंगे।
thing the right way. So if you call this
तो अगर आप इसे निष्क्रिय होना कहते हैं तो ये दो तरह की होती हैं।
एक है, बस ये शरीर चला गया है, लेकिन फिर भी दिमाग के अंदर सब कुछ सक्रिय है। इससे बहुत सारी तकलीफ हो सकती है, क्योंकि वो देख सकते हैं, सुन सकते हैं, सूंघ सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन कुछ भी करने की क्षमता नहीं है। बात करना उनके लिए सबसे आखिरी चीज है। वो उठकर चलना फिरना चाहते हैं, वो रिस्पॉन्ड करने में सक्षम नहीं है। शरीर निष्क्रिय हो गया है, लेकिन दिमाग अब भी सक्रिय है। एक दूसरे तरह की हालत होती है जहां शरीर काफी हद तक ठीक हालत में है, लेकिन दिमाग निष्क्रिय हो गया है, तो शरीर काम नहीं कर सकता।
There are other kinds of states where the body is in a condition, but mind so body
शरीर अच्छी हालत में है, अगर दिमाग सक्रिय होता तो शरीर काम करता, लेकिन दिमाग अक्रिय हो गया है।
condition. But mind
इस
the
इस दिमाग को संभाले रखने के लिए जरूरी भौतिक संरचना बिखर गई है, कुछ है जो टूट गया है, इसलिए मन को रहने की जगह नहीं मिल रही है, तो वह काम नहीं कर सकता।
the to house so mind is
लेकिन दिमाग के सूक्ष्म पहलू अब भी सक्रिय हैं।
of the mind active. Only
सिर्फ वो वो दिमाग जिससे आप चीजें समझते हैं,
with
वो दिमाग जिससे आप निर्णय लेते हैं, वो दिमाग जिससे आप भेद कर सकते हैं, वो बंद है, वो बंद हो गया है।
the mind that
लेकिन दूसरा दिमाग जो सिर्फ अचेतन याददाश्त पर चलता है, वो अब भी है।
the other mind, rotating memory, if that
अगर वो ना हो तो शरीर जिंदा नहीं रह सकता।
So if a person lies down
इसलिए अगर कोई व्यक्ति एक जगह पर बहुत लंबे समय तक लेटा रहे बिना आ, इस अंतर करने वाले दिमाग के, तो हो सकता है वो धीरे धीरे उस याददाश्त की अचेतन प्रक्रिया के बारे में जागरूक हो सकता है जो उसके भीतर घटित होती रहती है, जिसकी वजह से सब कुछ चल रहा है।
discriminating, he may slowly become of that rotation of
यह बिल्कुल संभव है। मैंने ऐसे लोगों के साथ ज़्यादा समय नहीं बिताया है। एक या दो बार जब मैंने देखा तो मुझे लगा कुछ है जो हो रहा है। ऐसा लगता है कि उनके पास दिमाग नहीं है, लेकिन बहुत ढेर सारी गतिविधियां हो रही हैं। तो दिमाग की अचेतन प्रकृति हो सकता है कि एक तरह की जागरूकता में आ गई है, क्योंकि चेतन मन अंतर करने वाला दिमाग जा चुका है, तो शायद दूसरा हिस्सा प्रत्यक्ष हो गया है, जिसके बारे में आमतौर पर ज्यादातर लोग जागरूक नहीं होते।
So the mind might have come into a kind of awareness because the conscious gone, so the other part
तो हो सकता है कि उनको कोई सक्रिय पीड़ा न हो, लेकिन हो सकता है कि किसी तरह की स्तब्ध अवस्था हो, जिसका काफी लोग आनंद लेते हैं, बहुत आनंद लेते हैं। लोग शराब क्यों पीना चाहते हैं? वो ड्रग्स क्यों करना चाहते हैं? क्यों वो सूरज निकलने के बाद भी बिस्तर में पड़े रहना चाहते हैं? क्योंकि उन्हें पसंद है। और वो ध्यान क्यों करना चाहते हैं?
उन्हें ये पसंद है। आप समझे? चेतन और अचेतन के बीच में झूलना, ऐसे इस बॉर्डर लाइन पे वो इसके ऊपर थोड़ा नाचना पसंद करते हैं। तो शराब, ड्रग्स, नींद, सुस्ती, अत्यधिक खाना, सेक्सुअलिटी, ये सारी चीज़ें आपको ये थोड़ा सा सीमा पर होने का स्वाद देती है, जब आप न यहाँ हैं न वहाँ। तो असल में
If his mind is just, the discriminatory mind is just shut out.
अगर उनका दिमाग बस ये अंतर करने वाला दिमाग बंद हो जाए तो वो असल में एक बहुत बढ़िया जगह पर हो सकते हैं। बस झूल रहे हैं, कोई झंझट नहीं, करने को कोई काम नहीं, कुछ नहीं। अगर आप उनके शरीर को आराम में रखें, अगर आप ध्यान रखें कि उन्हें बिस्तर पर रहने से कोई घाव वगैरह ना हो जाए, तो असल में वो शायद एक बड़ी आरामदायक जगह में हो। भुगतता केवल वही है जो असल में भुगतता है, वो जिसका शरीर निष्क्रिय हो गया है और दिमाग पूरी तरह सतर्क और सक्रिय है। अब ये व्यक्ति कष्ट भोगता है। हाँ, अगर वो भी इसे स्वीकार करके अपने भीतर ध्यान में न बन जाए, अगर वो ऐसी अवस्था तक पहुँच गया तो ये उसके लिए एक बहुत बढ़िया अवस्था बन सकती है आध्यात्मिक रूप से। क्योंकि अब इन सारे लोगों की समस्या ये है, ये सब अब घंटों बैठकर ध्यान करने के लायक हैं। उनकी इकलौती परेशानी है ये उनके कमबख्त पैर और पीठ। अगर उनके पास ये न होते तो वो ऐसे ही कई दिनों तक बैठे रहते, है ना? तो ये सारी प्रॉब्लम उनके लिए दूर की जा चुकी हैं। न पैरों में संवेदना है, न पीठ में कोई संवेदना है। अगर वो स्थिति में पहुँच गए, जो कि मेरा मानना है वो पहुँचेंगे, अगर मैं उनके साथ थोड़ा सा समय बिताऊं तो मैं आपको बता दूँगा कि वो वहाँ पहुँच गए हैं या नहीं। अगर वो इस पर पहुँच गए तो ये आध्यात्मिक रूप से सबसे ज्यादा सहायक हो सकता है। शरीर नहीं है लेकिन दिमाग सतर्क है। वाह, ये एक साधक का सपना है। शरीर ही तो है जो आपको परेशान कर रहा है, है ना? शुरुआती दौर में दिमाग परेशानी है, लेकिन एक बार जब आपने इससे निपट लिया तो इकलौती समस्या ये है, यही इकलौती चीज है। आपके पास एक शरीर ना हो पर एक सतर्क दिमाग हो, ये एक बहुत अच्छी बात है। लेकिन काफी सारे लोग इसे भयानक रूप से भुगतते हैं, क्योंकि वो पूरा जीवन हमेशा किसी और के साथ अपनी तुलना करने में लगे रहते हैं। कोई चल रहा है तो उन्हें तकलीफ होगी, कोई बात कर रहा है तो उन्हें तकलीफ होगी, वो चल नहीं सकते, वो बोल नहीं सकते, वो वो नहीं कर सकते जो कोई और कर रहा है, इसलिए उन्हें तकलीफ होगी। अब भी जब सब कुछ ठीक है लोग कष्ट में हैं, क्योंकि किसी के पास दस लाख रुपए हैं और उनके पास नहीं है, वो कष्ट में है। किसी के पास वो है पर उनके पास नहीं है, कष्ट में है, है ना? तो यही पैटर्न उनके साथ जारी रह सकता है। अगर वो इस पैटर्न से बाहर निकल जाएं तो असल में ये एक शानदार जगह बन सकती है।
कोई शरीर की प्रॉब्लम नहीं है, दिमाग पूरी तरह सतर्क है।
We could initiate them.
हम उन्हें दीक्षा दे सकते हैं। मैं ऐसा उनकी हालत को लेकर अपमान करने के लिए नहीं कह रहा हूँ। असल में यह उनके लिए बहुत अच्छा काम कर सकता है। उनके लिए अगर इसके अलावा मेडिकल पेशेवर लोगों के द्वारा कुछ नहीं हो पा रहा है तो यह उनके लिए अद्भुत रूप से काम कर सकता है। बस लेटना है, दिमाग लगातार सतर्क है, ये चमत्कार कर सकता है। मैं इस तरह से बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके जीवन में क्या होता है। आपको पता होना चाहिए कि इसे फायदे में कैसे बदला जाए, नुकसान में नहीं। क्योंकि आपके साथ जो हो सकता है आप उसे सौ फीसदी कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप इसे जो बनाते हैं वो सौ फीसदी आपका है, है कि नहीं? तो अगर ऐसा कुछ हो ही गया तो आइए उसको भी फायदे के लिए इस्तेमाल करें।